हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 27 मई। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 27 मई 2021 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो बहुत ही अच्छे से डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाइए। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और डिटेल्स के साथ क्विज आपको मिल जाएगी हमारे एप्लीकेशन MJT ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, MJT ऐप डाउनलोड कीजिए और वहां पर फ्री में क्विजेज वगैरह प्राप्त कीजिए। साथ ही आप डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ दोस्तों पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप से। MJT Education के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, जा करके सर्च कीजिए और पीडीएफ डाउनलोड कीजिए। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था आपसे, भारत जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी कब करेगा? तो भारत करेगा 2023 में। इस बार इटली कर रहा है, अगली बार 2022 में करेगा इंडोनेशिया और 2023 में करेगा भारत, फिर 2024 में ब्राजील करेगा। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है? तो वो हैं नरेंद्र बत्रा जी। दोनों ही क्वेश्चंस के बारे में काफ़ी लोगों ने बहुत ही अच्छे से डिटेल में आंसर किया था। आप सभी लोग ऐसे ही डिटेल में आंसर किया करो। चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के नए निदेशक कौन बने? तो नए सीबीआई डायरेक्टर बन गए हैं दोस्तों सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल जी दोस्तों अभी ये सीआईएसएफ के, सीआईएसएफ यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस के चीफ थे। अभी इनको सीबीआई का नया डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। किसके द्वारा नियुक्त किया गया है? तो इनको जो नियुक्ति कमेटी होती है कैबिनेट की, उसके द्वारा नियुक्त किया गया है। अब कैबिनेट की जो सिलेक्शन कमेटी होती है दोस्तों, उसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी करते हैं। ठीक है, प्रधानमंत्री जो होता है वो बाय डिफॉल्ट कैबिनेट की नियुक्ति कमेटी का अध्यक्ष होता है। अच्छा, इस नियुक्ति कमेटी में भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं जस्टिस एन वी रमना जी, वो भी शामिल शामिल थे। साथ ही साथ जो लोकसभा के विपक्ष के नेता हैं अधीर रंजन चौधरी जी, कांग्रेस पार्टी से, वो भी थे। ठीक है, तो इन सब की एक कमेटी होती है, इसके द्वारा सिलेक्शन कमेटी के द्वारा नियुक्त किया जाता है सीबीआई के डायरेक्टर को। तो इनको नियुक्त किया गया है। अब सुबोध जायसवाल जी को कब तक के लिए नियुक्त किया गया है? तो इनको अगले दो वर्षों के लिए नियुक्त किया गया है, लेकिन या फिर अगले आदेश तक। देखिए, अगले आदेश का मतलब ये हुआ कि इनकी नियुक्ति हुई तो है दो साल तक, लेकिन अगर बीच में अगर कैबिनेट की नियुक्ति कमेटी चाहती है किसी और को नियुक्त करना, तो वहीं पर इनका कार्यकाल खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये दोस्तों 1985 बैच के महाराष्ट्र कैडर के आईपीएस ऑफिसर हैं, इंडियन पुलिस सर्विसेज के ऑफिसर हैं और सीआईएसएफ के ये प्रमुख हैं वर्तमान में। इससे पहले दोस्तों सुबोध जायसवाल जी मुंबई पुलिस कमिश्नर रह चुके हैं, महाराष्ट्र के ये डीजीपी रह चुके हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस रह चुके हैं, ये महाराष्ट्र एटीएस के साथ भी काम कर चुके हैं और तो और ये दोस्तों एक दशक से ज़्यादा यानी वन डिकेड से ज़्यादा, दस वर्षों से ज़्यादा समय तक इंटेलिजेंस ब्यूरो में, एसपीजी यानी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप में और रा के साथ भी ये काम कर चुके हैं, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के साथ भी ये काम कर चुके हैं। तो इतने ज़्यादा एक्सपीरियंसड थी, इस वजह से इनको सीबीआई का नया डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। इन्हें दोस्तों 2009 में राष्ट्रपति पुलिस पदक से भी सम्मानित किया गया था, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। फिलहाल सीबीआई आया है। सीबीआई के बारे में अगर बात करें तो सीबीआई का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। इसकी स्थापना 1963 को हुई थी और हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली में। क्लियर? चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला है, हाल ही में किसने चौहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा की अध्यक्षता की? तो अभी हाल ही में दोस्तों हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने चौहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा की अध्यक्षता की है। आपको याद होगा दोस्तों, कुछ दिन पहले ही, कुछ महीनों पहले ही कहें, मैंने आपको बताया था जब इनको नियुक्त किया गया था चौहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा के लिए अध्यक्ष के रूप में। तो अभी उसकी बैठक हुई और इस स्वास्थ्य सभा की बैठक की अध्यक्षता की है हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने। चौहत्तरवां इस बार का इसका संस्करण था। इसमें टेड्रोस एदनोम जी भी शामिल थे जो कि डब्ल्यू एच ओ के चीफ हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के चीफ हैं। ठीक है, डॉक्टर हर्षवर्धन जी को दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड का, एग्जीक्यूटिव बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है एक वर्ष के लिए। इसको आपको ध्यान में रखना है। तो अभी इस बैठक में क्या हुआ, इस बैठक में कोविड नाइन्टीन को लेकर के चर्चा हुई। जो कोवैक्स एक सुविधा है, एक पहल शुरू की गई है कोवैक्स, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था जब पंजाब आया था, इसमें शामिल हुआ था जब पहला राज्य बना था। ठीक है, कोवैक्स क्या है, एक दोस्तों एक ग्लोबल एक अभियान है, कैंपेन है, जिसके तहत दुनिया भर में वैक्सीनों की पहुंच प्रदान की जा रही है। ठीक है, कोविड को लेकर के। तो इसी में इस पर भी लेकर के चर्चा हुई कि कैसे कोविड नाइन्टीन के टीकों को, वैक्सीन को निष्पक्ष तरीके से और समान तरीके से सभी देशों में पहुंचाया जाए। देखिए दोस्तों, पंजाब इसमें शामिल तो हुआ, लेकिन पंजाब को उल्टा घाटा हो गया। पंजाब इसमें शामिल तो हुआ, लेकिन फिर इसके द्वारा ये कहा गया कि हम जो है वो के केंद्र से ज़्यादा टाई अप करेंगे, उसके बाद हम किसी राज्य को डायरेक्टली सपोर्ट कर पाएंगे। दूसरी बात ये सामने आई कि भारत जो है फिर भी ठीक-ठाक देश है, और भी बहुत सारे ऐसे देश हैं जो बहुत ज़्यादा गरीब देश हैं, तो पहले वहाँ तक टीका पहुँचाया जाएगा। ठीक है, तो ये सभी बातें इस वजह से पंजाब को कुछ खास इसका फ़ायदा नहीं हो पाया है। ठीक है, कोवैक्स सुविधा, इसको ध्यान रखिएगा, इस कैंपेन में शामिल होने वाला पहला राज्य पंजाब है। तो इस पर लेकर के चर्चा हुई। ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन कैसे टीकों को समान तरीके से पहुंचाने में मदद करेगा, भारत को भी जिसका लाभ होगा। ठीक है, क्योंकि भारत की आबादी बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर टीकाकरण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि टीकाकरण ही एकमात्र सॉल्यूशन है कोविड नाइन्टीन से निजात पाने का। विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में अगर बात करें दोस्तों, तो इसकी स्थापना हुई थी सात अप्रैल को। इसी वजह से सात अप्रैल को हम लोग मनाते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस।
और मुख्यालय है जिनेवा में, अध्यक्ष हैं टेड्रोस एदनोम जी डब्ल्यू एच ओ के। अगला देखते हैं, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ तीन साल के लिए कृषि सहयोग पर समझौता किया? तो दोस्तों भारत और इजराइल ने अभी हाल ही में तीन वर्षों के लिए कृषि सहयोग पर समझौता किया है। भारत और इजराइल के रूप के बीच में दोस्तों कृषि पर बहुत पहले से ही समझौते होते आए हैं। अभी भी ये तीन सालों के लिए एक बार फिर से समझौता किया है एक नए वर्क प्रोग्राम के तहत। अब इस नए वर्क प्रोग्राम में क्या होगा, इसमें दोस्तों इजराइल जो है ये भारत में भारत की एग्रीकल्चर सेक्टर को और ज़्यादा इम्प्रूव करेगा। इससे भारतीय किसानों की आय में भी वृद्धि होगी, इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर में भी अच्छा रिस्पांस देखने को मिलेगा। ठीक है, नई नई टेक्नोलॉजी का यूज इजराइल अपना यहाँ पर करेगा। तो इस वजह से 2023 तक के लिए, 2023 तक के लिए यानी अगले तीन वर्षों के लिए एक कार्यक्रम के तहत भारत और इजराइल के बीच में हुआ है समझौता। ये जो नया मॉडल होगा दोस्तों, ये विलेज ऑफ एक्सेलेंस कहला रहा है। क्या कहते हैं इसे? विलेज ऑफ एक्सेलेंस। तो इसे ध्यान रखिएगा, विलेज ऑफ एक्सेलेंस के तहत तीन वर्षों के लिए समझौता हुआ है। इसमें दोस्तों पचहत्तर गाँवों को पचहत्तर गाँवों को इम्प्रूव करेगा, वहाँ की खेती को इम्प्रूव करेगा इजराइल। ये पचहत्तर गांव जो हैं ये भारत के आठ राज्यों से होंगे। अब इजराइल, जैसे कि मैंने आपको बताया, ऐसा नहीं है कि अभी ये शुरू कर रहा है, भारत का ये कृषि सेक्टर में बहुत पहले से ही सपोर्ट कर रहा है। इससे पहले भी ऐसे ही चार जॉइंट वर्क प्रोग्राम ये कर चुका है इजराइल। ठीक है, इजराइल आया है वर्ल्ड मैप में, चलिए देखते हैं इजराइल कहाँ पर है, क्योंकि काफ़ी दिनों से ये चर्चे में भी है बहुत ज़्यादा, तो इसके बारे में आपको डिटेल्स पता होनी चाहिए। तो वर्ल्ड मैप में देखिए दोस्तों, ये रहा अपना प्यारा भारत। यहाँ से आएंगे हम लोग, देखेंगे इधर सीरिया की तरफ, इराक एंड सीरिया की तरफ, तो यहाँ पर छोटी सी एक कंट्री है इजराइल। ये है कंट्री इजराइल। लेबनान इधर है ऊपर, और ये जो बीच में पड़ता है ये है इजराइल। यहीं पर बीच में ही थोड़ा सा हिस्सा जो है ये है फिलिस्तीन का, जिसके बीच में अभी हुआ था विवाद। और ये छोटा सा जो पार्ट है, थोड़ा सा और जूम इन करते हैं, देखिए यहाँ पर देखिए ये है गाजा स्ट्रिप या गाजा पट्टी जिसे कहते हैं, और यहीं से हुआ था, यहीं पर हमास नाम का संगठन है, यहीं से इजराइल पर अभी हमला हुआ था और बदले में इजराइल इस पर हमला किया, तो दोनों में संघर्ष चल रहा था। फिलहाल अब संघर्ष विराम यानी सीज फायर पर समझौता हो चुका है। तो इजराइल ये देश है यहाँ पर, ठीक है, ये वेस्ट बैंक है जो कि फिलिस्तीन में आता है। इजराइल के बारे में अगर बात करें, इसकी राजधानी होती है यरूशलेम, और इजराइल की स्थापना दोस्तों अगर बात किया जाए तो 1948 में हुई थी, यानी 1948 में ये आज़ाद हुआ था। इसके बाद से धीरे धीरे ये फैलता गया, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा ज़मीन ये कब्जा कर लिया है फ़िलिस्तीन का। इजराइल की करेंसी होती है न्यू शकेल, और यहाँ के करंट टाइम पर प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू, जो कि पांचवीं बार प्राइम मिनिस्टर बने हैं। पांचवीं बार ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू।
क्लियर है? चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे लाइबेरिया में भारत का नया राजदूत बनाया गया? तो अभी हाल ही में लाइबेरिया में भारत का नया राजदूत बनाया गया है प्रदीप कुमार यादव जी को। किसे? प्रदीप कुमार यादव जी को बनाया गया है लाइबेरिया में भारत का नया राजदूत। अभी लाइबेरिया में और सीरिया में दो नए राजदूत नियुक्त किए गए हैं। तो लाइबेरिया जो देश है अफ्रीकी देश है और यहाँ पर राजदूत नियुक्त किया गया है प्रदीप कुमार यादव जी को, और वहीं सीरिया में दोस्तों भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है महेंद्र सिंह कान्याल को। दोनों का नाम आपको याद रखना है, दो क्वेश्चन एक ही में मर्ज है, ठीक है। तो सीरिया का अगर पूछा जाए तब महेंद्र सिंह कान्याल का नाम आप बताएंगे। फिलहाल प्रदीप कुमार यादव जी के बारे में बात करें तो 1988 बैच की ये आईपीएस ऑफिसर हैं, आईएफएस ऑफिसर हैं, ठीक है। इसे आईएफएस कर लीजिए, इंडियन फॉरेन सर्विसेज के जो ऑफिसर होते हैं उन्हें ही राजदूत नियुक्त किया जाता है। चलिए अब आपको वर्ल्ड मैप में दिखा देता हूँ लाइबेरिया और सीरिया दोनों है कहाँ पर। तो सीरिया तो दोस्तों सबसे पहले बहुत नज़दीक मिल जाएगा आपको। देखिए ये रहा अपना प्यारा भारत, यहाँ से ही आपको यहाँ पर सीरिया दिख जाएगा, इसराइल के पास ही, इराक के पास ही सीरिया। इराक और सीरिया आप सुने भी होंगे, लेकिन जो लाइबेरिया है ये यहाँ पर है। लाइबेरिया जो देश है यहाँ पर एक छोटी सी कंट्री है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है, ये है लाइबेरिया, ठीक है। ये सेरा लियोन्स के पास है और आइवरी कोस्ट के पास है लाइबेरिया। ये जो कंट्री है ये है लाइबेरिया, ठीक है। यहाँ की कैपिटल होती है मोनरोविया। क्या होती है? मोनरोविया जो होती है ये है यहाँ की कैपिटल। यहाँ की करेंसी होती है लाइबेरियन डॉलर और यहाँ के राष्ट्रपति हैं जॉर्ज वे। कौन है? जॉर्ज वे हैं यहाँ के करंट टाइम पर प्रेसिडेंट। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ के चीकू को जीआई टैग दिया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों महाराष्ट्र के पालघर जिले के चीकू को दिया गया है जीआई टैग। चीकू, चीकू एक फल होता है दोस्तों, इसको जीआई टैग यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया है। ये पालघर का जो चीकू है ये काफ़ी फेमस है, इस वजह से इसको जीआई टैग दिया गया है। अब जीआई टैग क्या होता है इस पर मैं आपको कई वीडियोस दे चुका हूँ, फिर भी यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों, जब कोई प्रोडक्ट होता है और उस प्रोडक्ट की वजह से वो पूरा का पूरा एरिया पहचाना जाने लगता है और डर होता है कि कहीं उस प्रोडक्ट की कोई कॉपी ना करे, कोई कालाबाजारी ना करे, या फिर उसको और ज़्यादा ब्रांडिंग करने की ज़रूरत होती है, तब उसको जीआई टैग दे दिया जाता है। अब जीआई टैग देने से फ़ायदा यही होता है कि कोई कालाबाजारी नहीं कर पाता है, साथ ही साथ उसको प्रमोट किया जा सकता है, ठीक है। जीआई टैग देने से रेट भी फिक्स हो जाता है, उसका सेम प्राइस हो जाता है उस जगह का, ठीक है, उस जगह पर उस प्रोडक्ट का। अब जीआई टैग देना कब से शुरू हुआ? तो दोस्तों जीआई टैग के लिए भौगोलिक संकेतक संशोधन अधिनियम लाया गया था जो कि 2003 में लागू हुआ भारत में। अब इसके बाद 2004 में पहला प्रोडक्ट बना दार्जिलिंग की चाय, जिसको पहला जीआई टैग दिया गया। ध्यान रखिएगा, इंडिया का पहला प्रोडक्ट दार्जिलिंग की चाय है जिसे 2004 में जीआई टैग मिला था, ठीक है। अब पिछले दिनों में किन किन प्रोडक्ट्स को मिले हैं जीआई टैग, या फिर जीआई टैग के बारे में और ज़्यादा डिटेल आप जानना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियोज़ को सर्च कर सकते हैं। जीआई टैग MJT education लिखेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी यूट्यूब पर। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय डबलिन साहित्य पुरस्कार 2021 जीता? तो अभी हाल ही में वेलेरिया लुसेली ने जीता है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय डबलिन साहित्य पुरस्कार 2021। ये जो आपको इमेज में दिख रही हैं यही हैं वेलेरिया लुसेली और इन्होंने एक नॉवेल लिखा हुआ है। इनका नॉवेल है the last children archives, lost children archives. तो इस वजह से इनको ये अवार्ड मिला है, ठीक है, इंटरनेशनल डबलिन लिटरेसी अवार्ड 2021 2021 का। इस अवार्ड की शुरुआत दोस्तों 1994 से हुई, उन्नीस सौ चौरानवे से हुई और इसके तहत एक लाख यूरो का, कितने का, एक लाख यूरो का अवार्ड दिया जाता है, कैश दिया जाता है, जो कि अगर रुपए में बात करें तो नवासी लाख सत्ताईस हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास होता है, ठीक है, प्लस एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। तो ये हैं मैक्सिको की, कहाँ की हैं? मैक्सिको की हैं वेलेरिया लुसेली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया? तो अभी हाल ही में मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदल करके दोस्तों बलबीर सिंह जी के नाम पर रखा गया है। बलबीर सिंह जी एक लीजेंड हॉकी खिलाड़ी थे, प्लेयर थे। तो अभी हाल ही में पंजाब राज्य सरकार ने यह फैसला लिया है कि मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम जो है इसका नाम बदला जाएगा और इनके नाम पर रखा जाएगा। तो अब इस स्टेडियम का नया नाम क्या होगा? Olympian Balbir Singh senior international hockey stadium. तो ये होगा इसका नया नाम। बलबीर सिंह सीनियर जी के बारे में अगर बात करें दोस्तों तो ये 1950-60 के दशक में बहुत ही लीजेंड खिलाड़ी हुआ करते थे। इन्होंने भारत की टीम को, जब ये खेल रहे थे तो भारत की टीम को तीन बार गोल्ड जीतने में मदद की थी। इन्होंने दोस्तों उस टाइम पर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जो आज तक कोई नहीं तोड़ पाया है। इन्होंने उन्नीस सौ बावन के ओलंपिक खेलों के फाइनल मैच में भारत को नीदरलैंड पर 6-1 से जीत हासिल कराया था फाइनल में, और फाइनल में पाँच गोल दागे थे, इंडिविजुअल पाँच गोल दागे थे इन्होंने फाइनल मैच में, जिसका रिकॉर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ पाया है। इसके अलावा 1975 विश्व कप की जो विजेता टीम थी अपनी इंडिया की, उसके ये मैनेजर भी थे। तो अभी हाल ही में पंजाब राज्य सरकार ने इनके नाम पर, इनके सम्मान में शुरू किया है ये स्टेडियम का नाम चेंज किया है। साथ ही साथ इन्होंने एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी, स्कॉलरशिप योजना भी शुरू की है पंजाब राज्य सरकार ने। क्लियर। अच्छा दोस्तों, बलबीर सिंह जी को महाराजा रणजीत सिंह पुरस्कार भी मिल चुका है 2019 में, और इनको पद्मश्री उन्नीस सौ सत्तावन में ही मिल गया था। अच्छा, पद्मश्री पाने वाले ये पहले खिलाड़ी बने थे भारत के, तो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। पद्मश्री पाने वाले ये पहले व्यक्ति बने थे। अभी 2020 में इनका निधन हो गया। क्लियर। तो अभी ये दुनिया में नहीं है। अगला देखते हैं, हाल ही में किसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी छात्र संघ का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में अन्वी भूटानी को, किसे? अन्वी भूटानी जी को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में छात्र संघ का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अन्वी भूटानी जो हैं ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के मेडालैंड कॉलेज की भारतीय मूल की मानव विज्ञान की छात्रा हैं और अभी वहाँ पर नस्लीय जागरूकता और समानता अभियान में सह अध्यक्षता भी कर रही हैं। साथ ही साथ ये ऑक्सफोर्ड इंडिया सोसाइटी की अध्यक्ष भी हैं। तो इनको वहाँ के छात्र संघ का अध्यक्ष बना दिया गया है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी दोस्तों बहुत ही पुरानी यूनिवर्सिटी है। ये एक हज़ार छियानवे में स्थापित हुई थी। एक हज़ार छियानवे यानी कि समझ लीजिए 925 साल पहले स्थापित हुई थी। कहाँ पर है? इंग्लैंड में है, यूनाइटेड किंगडम में। क्लियर? तो अगला देखते हैं, हाल ही में किसने मोस्ट वैल्यूएबल मेडिकल इनोवेशन के लिए गोल्ड स्टीवी अवार्ड जीता? तो अभी हाल ही में स्पाइस हेल्थ ने जीता है मोस्ट वैल्यूएबल मेडिकल इनोवेशन के लिए golden Stevie award. Golden Stevie award दोस्तों ये दिया जाता है एशिया पैसिफिक रीजन में, एशिया प्रशांत क्षेत्र में दिया जाता है और ये उसे दिया जाता है जो मेडिकल की कैटेगरी में, मेडिकल फील्ड में मोस्ट इनोवेटिव काम किया हो। तो स्पाइस हेल्थ को दिया गया है, ठीक है। क्यों दिया गया है? क्योंकि दोस्तों कोविड नाइन्टीन में इन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प किया था। कोविड नाइन्टीन में नवंबर 2020 में जब पहली वेव चल रही थी इंडिया में, तो उस टाइम पर इंडिया में स्पेशली बात करें दिल्ली में, तो आरटीपीसीआर टेस्ट अगर किसी को कराना होता था तो उसको चौबीस सौ रुपये देने पड़ते थे। लेकिन स्पाइस हेल्थ आया और इसने ये सुविधा सिर्फ 499 में शुरू कर दी। तो 499 में जब इसने शुरू कर दी तो बहुत ही तेज़ी से चेंजेस आया और लगभग सभी कंपनियों को, सभी मेडिकल जो भी डिपार्टमेंट थे, मजबूरी में उनको 499 में ही अपनी अपनी टेस्टिंग शुरू करनी पड़ी, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा चेंजेस आया, बदलाव आया इसकी वजह से, इसकी आरटीपीसीआर टेस्टिंग की टेक्निक से। तो इस वजह से इसे ये अवार्ड दिया जा रहा है, गोल्ड स्टीवी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया जा रहा है, ठीक है। आरटीपीसीआर टेस्ट क्या होता है? आरटीपीसीआर का मतलब real time polymerase chain reaction होता है। इस टेस्टिंग की मदद से कोविड के लक्षणों का पता लगाया जाता है। हालांकि ये 100% एक्यूरेट नहीं होता है, लेकिन अभी डीआरडीओ ने जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी डेवलप की है, इसके बाद से आरटीपीसीआर टेस्टिंग की जो रिपोर्ट आ रही है उसको भी 100% एक्यूरेट किया जा सकता है। क्लियर? तो फिलहाल यहाँ पर इस क्वेश्चन के बारे में अगर बात करें तो स्पाइस हेल्थ जो कंपनी है इसने एशिया पैसिफिक स्टीवी अवार्ड्स में गोल्ड अवार्ड जीता है 2021 के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, इजराइल की खुफिया एजेंसी का क्या नाम है जिसके नए अध्यक्ष डेविड बार्निया बनाए गए? दोस्तों इजराइल की खुफिया एजेंसी का नाम है मोसाद। मोसाद दुनिया की सबसे खतरनाक खुफिया एजेंसियों में से एक मानी जाती है और इसके नए अध्यक्ष बनाए गए डेविड बार्निया। कौन? डेविड बार्निया को बनाया गया नया अध्यक्ष मोसाद का। 1 जून से बन जाएंगे डेविड बार्निया। किसकी जगह पर आएंगे? तो ये योसी कोहन का स्थान लेंगे। योसी कोहन जो हैं ये 2016 से ही इस पद पर हैं, अब ये स्थान लेंगे, ठीक है। अब देखिए इजराइल और इसकी जो खुफिया एजेंसी है मोसाद, ये ज़्यादा चर्चे में है अभी पिछले कई दिनों से, पिछले एक महीनों से कह लें, ठीक है। तो चर्चे में है तो इस वजह से यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे।
इसराइल के बारे में मैं आपको वर्ल्ड मैप में दिखा चुका हूँ, गाजा पट्टी और इसराइल को लेकर के जो विवाद था इस पर एक वीडियो भी दे चुका हूँ, आप उसको भी देख सकते हैं। हमास संगठन दोस्तों उस संगठन का नाम है जो गाजा पट्टी में एक्टिव था और इस पर इसराइल ने कई बार किए, लगभग इसको ख़त्म कर दिया है, ठीक है। लेकिन हालांकि इसको विदेशों से फंडिंग हो जाती है। अभी यूएनओ ने 22.5 मिलियन डॉलर की घोषणा की है गाज़ा पट्टी को देने के लिए, राहत बचाव के लिए, और वो सारे पैसे हमास को जाएंगे, ये तो आप सबको पता है, ठीक है। तो 22.5 मिलियन डॉलर यूएनओ ने दिए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। बाकी अगर बात करें देशों की, अगर खुफिया एजेंसी की, तो देखिए मोसाद जो है ये इसराइल की खुफिया एजेंसी है। रॉ जो है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ये दोस्तों ये भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी है। केजीबी जो है ये रसिया की इंटेलिजेंस एजेंसी है, ये भी बहुत खतरनाक है। सीआईए जो है ये अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी है। और ऐसे ही एफबीआई जो है ये भी थोड़ा बहुत इंटेलिजेंस का काम करती है अमेरिका में ही, ठीक है। आईएसआई जो है, आईएसआई आईएसआई क्या है? आईएसआई ये पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी है, ठीक है। तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो आपने लाइक कर दिया होगा। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दो वीडियो को, और हाँ सब्सक्राइब नहीं किए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना जिससे आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अच्छा, एक और इनिशिएटिव शुरू किया गया है दोस्तों, अब से जो भी जीके ट्रिक्स आता है, दिमाग में जो भी ट्रिक्स आता है तो उसको एक शॉर्ट वीडियो में बना करके आपको दे दिया जाएगा। ये शॉर्ट वीडियो 30 सेकंड का हो सकता है, ठीक है। यूट्यूब शॉर्ट्स में ये अपलोड किया जाएगा। 30 सेकंड से 45 सेकंड या 1 मिनट के अंदर ही रहेगा, ठीक है। 15 सेकंड का, 20 सेकंड का भी हो सकता है। तो इससे बहुत ही छोटी वीडियो में आप लोग कोई नई जीके ट्रिक सीख पाओगे। तो अगर ऐसी कोई ट्रिक आपके भी माइंड में आती है जो आप लगता है कि आपने वो ट्रिक बनाई हुई है या फिर आपको वो ट्रिक पता है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। ऐसे ट्रिक्स पर वीडियो बनाई जाएगी, ठीक है, तो जिससे बाकी लोगों का भी फायदा होगा। तो ये वीडियो आई थिंक दिन भर में अगर एक दो भी आ जाएगी तो दिन भर में अगर आप एक दो ट्रिक भी सीख पाओगे तो वो भी बहुत रहेगा, ठीक है। तो ये नई शुरुआत कैसी लगी आपको, इसके बारे में आप लोग कमेंट करके हमें बता सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप हमारे कोर्सेज वगैरह को परचेज करना चाहते हैं तो एसएससी जीडी का कोर्स आया हुआ है और हिंदी का भी वीडियो कोर्स आया हुआ है, तो इन दोनों वीडियो कोर्स को आप लोग चेक कर सकते हैं। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स जानने के लिए आप MJT ऐप पर जाएं। MJT ऐप डाउनलोड करने के बाद आप कोर्स सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर सारी डिटेल्स दी गई है, व्हाट्सएप नंबर भी दिया गया है, कोई डाउट हो तो आप वहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन है आपके लिए, कॉमनवेल्थ संगठन में कुल कितने सदस्य देश हैं? अगला है, फीफा वर्ल्ड कप 2018 में गोल्डन बूट का अवार्ड किसने जीता था? दोनों क्वेश्चंस के बारे में आप काफ़ी कुछ लिख सकते हो। वीडियो आप देख लियो, जाओ जल्दी से इसकी क्विज भी सॉल्व कर लो। क्विज मिलेगी आपको MJT ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर से MJT ऐप डाउनलोड कीजिए। इस ऐप से आपको निश्चित ही बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। और हाँ, वीडियो देखने के बाद आप लोग लाइक और शेयर करना मत भूला कीजिए। चैनल को शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब भी करके रखिए चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए बस फिलहाल रखते हैं इतना ही वीडियो में, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।